राम नगरी अयुद्या में राम मंदिन निर्मान के लिए जमीन खरीद मामले में नया ट्विश्ट आ गया है बताया जा रहा है कि आम आदमी पार्टी के निता संजे सिंग के साथ राहुल गांधी और प्रेंका गांधी के तथ्य हीन आरोपों और अनरगल बयानों के चलते राम जन भूमी तीर्थ शेतर ट्रश और विश्व हिंदू परिशत सक्रिय हो गया है तथ्य हीन आरोपों और अनरगल बयानों के मतने नजर विश्व ने तथ्यों के साथ बिंदू वार जवाब देकर जमीन खरीद पर लगाए गए अनरगल आरोपों को द्वस कर दिया है अगली कड़ी में अब द्वेश्वून तरीके से अधार हिन बयान देकर मंदिर ट्रश्ट की परतिष्टा को धुमिल करने वाले राज नेताओं पर मुकदमा भी दर्ज करने की तैयारी की जा रही है इसके लिए ट्रश्ट वे विवीप के शीर्ष पदाधिकारी विमर्श कर रहे हैं जलती कॉंग्रिस के पूर रध्यक्ष राहूल गांधी महा सची प्रियंक का वाडरवय आम आदमी पालिटी की नेता संजे सिंग समेत अन्य कईयों के खिलाफ मान हानी का मुकदमा दर्ज किया जा सकता है उदर वीप के करेकरिया देख्ष वे वरिष्ट रधिवक्ता आलोक कुमार का साप साप कहना है कि राजनेता उने ट्रश की छवी धूमिल करने की कोशिश की है उसे देखते हुए भारती दंड सहींता की धारा 499 में वे 500 के तहट उन पर मान हानी का अपराधिक मुकदमा दर्ज कराया जा सकता है जिसमें दो वर्ष की कैद का भी प्रावधान है उन्होंने अपने बियान में बिना किसी राजनेता का नाम लिये कहा कि दिवानी मामलों में मान हानी के अधार पर शती पूर्ती का दावा भी किया जा सकता है विचार किया जा रहा है कि दिवानी मामला दायर किया जाए या अपराधिक अत्वाद दोनों मंदिन निर्मार में विग्न डालने वालों को माफ नहीं करेंगे वही स्वामी अवधिशानन्द का कहना है कि दिवे अभ्यान को विवाद में घसीटने का प्रयतन दुर्भागय पूर्ण है इस परकार के दुष्परचार में कुछ कुरतीस्त मानसिक्ता के लोगों की स्वार्थी पूर्थी स्पष्ट नजराती है